जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से इस नई वीडियो में। दोस्तों, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया में असिस्टेंट की पोस्ट के ऊपर वैकेंसीज निकली हैं। तो आज के इस वीडियो में हम समझेंगे कि जो असिस्टेंट की जो पोस्ट है उसमें जो सिलेक्शन प्रोसेस है वो क्या रहेगा, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या रहेगा, एग्जाम का सिलेबस, एग्जाम का पैटर्न, आपकी जो सैलरी है वो क्या रहेगी, जॉब का लोकेशन, जॉब प्रोफाइल और बाकी अन्य चीज़ें इस वैकेंसीज के बारे में हम इस वीडियो में समझेंगे। दोस्तों, सैनिकों से जुड़ी सारी खबरों के लिए सब्सक्राइब का बटन दबाएं और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल का बटन दबाएं ताकि सारी जानकारी आप तक पहुंचे सबसे पहले। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं वीडियो। दोस्तों, जैसा कि आप देख रहे हैं, आज 17 फरवरी 2022 को ये वैकेंसी निकली है। Recruitment for the post of assistant 2021 की ये वैकेंसी है। दोस्तों, बात करें डेट्स की तो जो वेबसाइट वो आज के दिन यानी कि 17 फरवरी 2022 को ओपन होगी और 8 मार्च 2022 तक ये ओपन रहेगी। और जो एग्ज़ाम की फ़ीस का जो पेमेंट है वो आप 17 फरवरी 2022 से 8 मार्च 2022 के बीच कर सकते हैं। और जो प्री एग्ज़ाम होगा वो 26 और 27 मार्च 2022 को होगा और जो मेन एग्ज़ाम होगा वो मई 2022 में किसी भी डेट को हो सकता है। तो दोस्तों, जो भी एक्स सर्विसमैन BANK CLERK के लिए ट्राई कर रहे हैं, अगर उनके हिसाब से देखा जाए तो one of the best job है, क्योंकि जो पब्लिक सेक्टर बैंक होते हैं और जो आरबीआई का जो असिस्टेंट की जॉब होती है, इसमें एक बहुत बड़ा फ़र्क यह है कि इसमें पब्लिक डीलिंग नहीं होती है और बहुत सारी फैसिलिटी जो आरबीआई प्रोवाइड करता है वो काफ़ी बेहतर है। दोस्तों, बात कर लेते हैं वैकेंसीज़ की। तो ये सभी स्टेट वाइज वैकेंसीज दे रखी हैं। यहाँ पर एक्स सर्विसमैन के लिए दो कैटेगरी हैं, एक्स ई एक्स वन और ई एक्स टू। तो दोस्तों, ई एक्स वन का मतलब है डिसेबल एक्स सर्विसमैन और ई एक्स टू का मतलब है नॉर्मल एक्स सर्विसमैन। अभी काफ़ी जो डिसेबल कैंडिडेट हैं उन्होंने ये लिखा भी है कि डिसेबल जो वैकेंसीज़ हैं उनके लिए अलग से एक वीडियो बनाया जाए। तो दोस्तों, लगभग जितनी भी वैकेंसीज़ होती हैं उनमें डिसेबल जो एक्स सर्विसमैन की वैकेंसी होती है और उसको मैं हमेशा कवर करता हूं, लेकिन फिर भी मैं कोशिश करूंगा कि उनका एक अलग से डेडिकेटेड वीडियो बनाया जाए जिसमें कि डिसेबल एक्स सर्विसमैन से रिलेटेड सारी जानकारी आपको मिल सके। कि अहमदाबाद के लिए जो डिसेबल एक्स सर्विसमैन है उनके लिए दो, नॉर्मल एक्स सर्विसमैन के लिए तीन, बेंगलोर में तीन और सात, भोपाल एक और तीन, भुवनेश्वर एक तीन, चंडीगढ़ चार और सात, चेन्नई तीन और छः, गुवाहाटी एक और तीन, हैदराबाद दो और चार, जयपुर दो और पाँच, Jammu only one vacancy for normal ex serviceman, Kanpur and Lucknow छः और तेरह, कोलकाता एक और दो, मुंबई छः और बारह, नागपुर दो और छः, दिल्ली तीन और सात, पटना एक और तीन, तिरुवनंतपुरम और कोची दो और पाँच। इस प्रकार से टोटल जो एक्स सर्विसमैन की जो वैकेंसी है वो चालीस जो है डिसेबल एक्स सर्विसमैन के लिए और जो नब्बे वैकेंसी है वो नॉर्मल एक्स सर्विसमैन के लिए।
तो इस प्रकार से टोटल 130 वैकेंसी जो है वो एक्स सर्विसमैन के लिए रिजर्व हैं। दोस्तों यहाँ पर एक और बात बताना चाहूँगा कि अगर आपको लगता है कि आपके स्टेट में वैकेंसी कम है तो आप किसी दूसरे स्टेट से भी अप्लाई कर सकते हैं, या फिर अगर आप चाहते हैं किसी दूसरे स्टेट से अप्लाई करना तो आप उसमें उस स्टेट से फॉर्म भर सकते हैं, लेकिन एक कैंडिडेट एक बार ही एक ही जो सेंटर से अप्लाई कर सकता है और दूसरा उस सेंटर का जो लोकल लैंग्वेज है वो आपको आना चाहिए। दोस्तों इसमें एक और बात बताना चाहूँगा, जो एक्स सर्विसमैन जो वन कैटेगरी है, जो मैंने डिसेबल जो एक्स सर्विसमैन की कैटेगरी बताई है, इसमें दो कैटेगरीज आ सकती हैं। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है ex serviceman, disable ex serviceman इसमें कवर होंगे, और डिपेंडेंट ऑफ एक्स सर्विसमैन जो भी आ, किसी वॉर में शहीद हुए हैं तो उनके जो डिपेंडेंट है वो भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर जितने भी डिसेबलमेंट के जो भी पैरामीटर हैं वो यहाँ पर दे रखे हैं कि पर्सन विद बेंचमार्क डिसेबिलिटी, तो यहाँ पर आप अपनी डिसेबिलिटी के हिसाब से देख सकते हैं कि अगर आप डीफ हैं तो उसका जो पैरामीटर हो क्या होना चाहिए, अगर आपको आ, कोई विजन की प्रॉब्लम है, विजुअली इम्पायर्ड हैं तो उसका जो क्राइटेरिया है क्या होना चाहिए, अगर कोई दूसरी आपको अगर डिसेबिलिटी है तो उन सब के क्राइटेरिया यहाँ पर दे रखे हैं, तो आप इसमें अपनी डिसेबिलिटी के हिसाब से चेक कर सकते हैं। इसका जो लिंक है मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, तो जैसे आप लिंक ओपन करेंगे आपके सामने पेज खुल जाएगा। दोस्तों अभी बात कर लेते हैं eligibility criteria, relaxation in upper age limit. तो जो एक्स सर्विसमैन हैं उनको तीन साल की छूट मिलेगी जो अपनी टोटल सर्विस है उसको माइनस करने के बाद। और अगर आपको एज के प्रति अगर कोई डाउट है तो मैंने एक पहले वीडियो बनाया है जिसमें कि आपको एक एज का कैलकुलेटर भी दिया है, तो आप उस कैलकुलेटर में अपनी टोटल सर्विस और अपनी एज डाल के आप देख सकते हैं कि आप एलिजिबल हैं या नहीं। वैसे मैक्सिमम जो एक्स सर्विसमैन होते हैं वो एलिजिबल होते हैं, बशर्ते कि उनकी जो टोटल एज है वो फिफ्टी ईयर से कम होनी चाहिए। अभी दोस्तों बात कर लेते हैं एजुकेशन क्वालिफिकेशन की। दोस्तों बात करें एक्स सर्विसमैन कैंडिडेट की, तो एक्स सर्विसमैन कैंडिडेट के लिए सिर्फ ग्रेजुएशन होनी चाहिए, या तो उसने ग्रेजुएशन की हो किसी रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से, या उसने कम से कम मैट्रिकुलेशन की हो, यानी कि टेंथ पास हो, और उसने पंद्रह साल की आर्मड फोर्सेस के अंदर जो है सर्विस की हो। तो जैसे आप जानते हैं पंद्रह साल की सर्विस के बाद एक ग्रेजुएशन सर्टिफिकेट दिया जाता है, तो उसके बेस पे भी आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों अभी बात कर लेते हैं एग्ज़ाम की। तो सबसे पहले इसमें प्री एग्ज़ाम होगा, उसमें तीन सब्जेक्ट होंगे, इंग्लिश, मैथ और रीजनिंग। इंग्लिश के तीस क्वेश्चन होंगे तीस मार्क्स के, और मैथ्स और रीजनिंग के पैंतीस क्वेश्चन होंगे पैंतीस मार्क्स के। इस प्रकार से टोटल आपके हंड्रेड क्वेश्चन होंगे हंड्रेड मार्क्स के, और इसके लिए समय आपको मिलेगा साठ मिनट का। दोस्तों जो लोग प्री क्वालिफाई करेंगे वह मेन एग्जाम में जाएंगे, लेकिन जो प्री एग्जाम है वह सिर्फ आपका एक एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है मेंस में जाने के लिए, उसके जो मार्क्स हैं वो आपके फाइनल सिलेक्शन में काउंट नहीं होंगे। जो आपके फाइनल सिलेक्शन में मार्क्स काउंट होंगे वो आपके मेन एग्जाम के होंगे, और इसी के बेस के ऊपर आपकी मेरिट बनेगी और आपका सिलेक्शन होगा। दोस्तों मेन एग्जाम के अंदर पांच सब्जेक्ट आएंगे, reasoning, English, maths, general awareness और कंप्यूटर नॉलेज। इन सभी के चालीस चालीस क्वेश्चन होंगे जो कि चालीस चालीस मार्क्स के ही होंगे। इस प्रकार से आपको टोटल दो सौ क्वेश्चन फेस करने होंगे जो कि दो सौ मार्क्स के होंगे, और इसके लिए आपको समय मिलेगा एक सौ पैंतीस मिनट।
यानी कि दो घंटे पंद्रह मिनट। दोस्तों इसके बाद लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी टेस्ट होगा। ये टेस्ट जब होगा जब आप किसी दूसरे स्टेट से अप्लाई करते हैं। अभी दोस्तों यहाँ पर लैंग्वेज दे रखी है, आप चाहें तो इसमें चेक कर सकते हैं। और किसी भी दूसरे स्टेट से अप्लाई करने से पहले आपको ये ध्यान में होना चाहिए कि उस जो स्टेट की जो लोकल लैंग्वेज है वो आपको ज़रूर आनी चाहिए। तो दोस्तों जैसा आप देख रहे हैं, अहमदाबाद की जो लोकल लैंग्वेज है गुजराती, बेंगलोर की कन्नड़, भोपाल हिंदी, भुवनेश्वर उड़िया, चंडीगढ़ पंजाबी ऑब्लिक हिंदी, चेन्नई तमिल, गुवाहाटी आसामी, बंगाली, खासी, मणिपुरी, बोडो, मिजो, हैदराबाद तेलुगु, जयपुर हिंदी, जम्मू उर्दू, हिंदी, कश्मीरी, कानपुर एंड लखनऊ हिंदी, कोलकाता बंगाली and Nepali, Mumbai Marathi and Konkani, Nagpur Marathi and Hindi, New Delhi Hindi, Patna Hindi, Maithili, Thiruvananthapuram Malayalam. तो दोस्तों जिन लैंग्वेज के आगे ऑब्लिक लगा है तो इनमें से कोई भी एक लैंग्वेज आपको इस स्टेट में आनी चाहिए। दोस्तों बात करें पे स्केल की, तो यहाँ पर इन्होंने बीस हज़ार सात सौ बेसिक पे इन्होंने बता रखा है और बाकी अलाउंसेज का भी जिक्र है, डीए जिसमें HRA, city compensatory allowance, transportation allowance. लेकिन अगर हम ऑन एंड एवरेज लगाएं तो यहाँ पर लिख रखा है कि जो एक सैलरी होगी जो भी असिस्टेंट के वो लगभग फोर्टी फाइव थाउजेंड के अबाव होगी। लेकिन एक्स सर्विसमैन को इसमें पे फिक्सेशन मिलता है, तो वो जो एक्स सर्विसमैन की जो लास्ट जो पे स्लिप है उसी के अकॉर्डिंग जो उसकी जो सैलरी का फिक्सेशन होगा। दोस्तों यहाँ पर एग्जाम के सेंटर दे रखे हैं कि कौन-कौन से सेंटर है जहाँ पर एग्जाम होंगे, तो हर स्टेट के यहाँ पर सेंटर दे रखे हैं, तो आप चेक कर सकते हैं कि आपके स्टेट में कौन-कौन से सेंटर हैं और उसी के अकॉर्डिंग आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों बात करते हैं फ़ीस की, तो एक्स सर्विसमैन कैंडिडेट और डिसेबल कैंडिडेट, एससी और एसटी कैंडिडेट के लिए जो फ़ीस है वो पचास रुपये है और बाकी सभी कैंडिडेट्स के लिए जो फ़ीस है वो चार सौ पचास रुपये है। तो दोस्तों ये थी जो वैकेंसी जिसके बारे में आज हमने डिस्कस किया, और जो भी लोग और जो BANKING की तैयारी कर रहे हैं, एसएससी की तैयारी कर रहे हैं, वो सभी इसमें अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि जो इसका जो सिलेबस है वो बाकी जो पीएसयू बैंकों का सिलेबस है या जो एसएससी का सिलेबस है उसके अकॉर्डिंग ही है। जॉब के हिसाब से देखा जाए तो काफ़ी बढ़िया जॉब है, सभी को इसमें अप्लाई करना चाहिए। और आगे भी इससे संबंधित वीडियो आते रहेंगे जिसमें हम देखेंगे कि किस प्रकार से फॉर्म भरा जाए, क्या-क्या इसका सिलेबस को थोड़ा डीप स्टडी करेंगे और जो एग्ज़ाम को क्रैक करने के लिए इसमें क्या-क्या हम तैयारी कर सकते हैं, वो सभी बातें हम आगे इसमें डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों उम्मीद है कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो आप अगर आपको पसंद आए तो इसको लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें और बने रहें मेरे साथ इसी प्रकार के इंटरेस्टिंग वीडियोज़ के लिए। वीडियो में बने रहने के लिए आप सभी का धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद, जय भारत।